नमस्कार साथियों, UPSC current affairs programme में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है। आइए जानते हैं इस वक्त की अपडेट। देश की सभी पंचायतें होंगी upi सक्षम। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। हाल ही में पंचायती राज मंत्रालय द्वारा जारी एक पत्र में कहा गया है कि देश भर की सभी पंचायतें इस स्वतंत्रता दिवस के बाद upi सक्षम घोषित कर दी जाएंगी। मंत्रालय के अनुसार विकास कार्यों और राजस्व संग्रह के लिए पंद्रह अगस्त के बाद सभी पंचायतों में डिजिटल भुगतान को अनिवार्य कर दिया जाएगा। गौरतलब हो कि पंचायती राज मंत्रालय के सचिव के अनुसार अट्ठानवे प्रतिशत पंचायतें पहले से ही upi आधारित भुगतान का उपयोग कर रही हैं। मंत्रालय द्वारा पंचायतों को 30 जून को सेवा प्रदाताओं और विक्रेताओं के साथ बैठकें आयोजित करने के लिए भी कहा गया है। साथ ही मंत्रालय द्वारा upi आधारित प्लेटफॉर्म जैसे गूगल पे, फोन पे, भीम, पेटीएम आदि की एक विवरण सूची भी साझा की गई है। मंत्रालय के दिशा निर्देशों के अनुसार 15 जुलाई तक पंचायतों को अपने स्तर पर इन सेवा प्रदाताओं में से उचित सेवा प्रदाता का चयन करना होगा। साथियों, मंत्रालय ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को राज्य के मुख्यमंत्री, क्षेत्रीय सांसदों और विधायकों जैसे प्रमुख गणमान्य व्यक्तियों की उपस्थिति में पंचायतों को upi अनुपालन में सक्षम घोषित करने के लिए कहा गया है। मंत्रालय के अनुसार पंचायती राज संस्थान सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली ई ग्राम स्वराज इंटरफेस के माध्यम से डिजिटल भुगतान कर रहे हैं और 90% से अधिक पंचायती राज संस्थान का ऑनलाइन ऑडिट किया गया है। मंत्रालय के अनुसार सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली के माध्यम से लगभग 1.5 लाख करोड़ रुपए का भुगतान किया जा चुका है। आपको बता दें कि पंचायतों के चेक और नकद में भुगतान को मंत्रालय द्वारा लगभग बंद कर दिया गया है। अब पंचायतों को केवल डिजिटल रूप में भुगतान किया जाएगा। upi यानी Unified Payments Interface एनपीसीआई द्वारा विकसित एक त्वरित रियल टाइम भुगतान प्रणाली है। upi के तहत inter bank, peer to peer और व्यक्ति से व्यापारी को लेन देन की सुविधा दी गई है। आपको ज्ञात होना चाहिए कि एनपीसीआई यानी National Payments Corporation of India द्वारा वर्ष 2016 में 21 सदस्य बैंकों के साथ upi को लॉन्च किया गया था। 24 अप्रैल को संविधान के तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे को लागू किया गया। पंचायत व्यवस्था के संस्थागतकरण और सत्ता के विकेंद्रीकरण को संवैधानिक बनाने वाले इस ऐतिहासिक दिन 24 अप्रैल को पंचायती राज मंत्रालय हर वर्ष राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के रूप में मनाता है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.